नमस्कार, आदाब दोस्तों, मुंब्रा एक्सप्रेस में आपका स्वागत है। दोस्तों आइए चलते हैं हमारी आज की विशेष और सबसे बड़ी खबर पर। कुछ घंटों पहले एक न्यूज़ चैनल के हवाले से Ajaz khan की एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा बताया जा रहा है कि वो आखिरी वीडियो Ajaz khan की लोगों के सामने आई है, जिसमें उसने कहा है कि दोबारा उसे मुंबई पुलिस की ओर से हरेसमेंट शुरू हो गया है, क्योंकि उसने आवाज़ उठाई लोगों के लिए, खासकर टिकटॉक स्टार Team07 और जो तबरेज़ अंसारी मॉब लिंचिंग को लेकर के उसने जो आवाज़ उठाई Ajaz khan ने, उसको लेकर दोबारा उसे हरेसमेंट शुरू हो गया था। और Ajaz khan ने लोगों से अपील की है कि यदि अगर इस बार मेरे साथ में कुछ गलत हुआ और आप लोग ने मेरा साथ नहीं दिया, मेरे लिए रास्ते पर नहीं आए, तो दोबारा ये मत सोचना कि आप लोगों के लिए कोई Ajaz khan आवाज़ उठाएगा। ऐसी अपील Ajaz khan ने अपने फैंस से और जनता से भी की है। दोस्तों, Ajaz khan वो शख्सियत है जिसने हर वक्त पे हर गरीब और मुस्लिम के लिए आवाज़ उठाई है, ये तो आप सबको पता है। बिना कोई जाति धर्म के भेदभाव किए Ajaz khan ने काफ़ी लोगों को हेल्प किया, जैसे जोमेटो वालों को भी उसने अपना हक दिलाने में मदद की थी। Team07 के लिए भी Ajaz khan ने शुरुआत की लड़ाई की। तो क्या हम सबको मिलकर एजाज़ के लिए आवाज़ नहीं उठानी चाहिए? ये ज़रूर आप हमें अपने कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद। बस आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए सुरक्षित रहे, सतर्क रहे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। और हमसे जुड़े रहने के लिए नीचे बेल आइकन दबाना ना भूलें।